इन दिनों दिग्रफ तैसल में बतोर कोविड केर मैनेजर डॉक्टर अभय कोविंदवार अपने काम के प्रती समर्पन को लेकर प्रशन साब बटो रहे हैं मालूम हो कि कोरोना संक्रमन के बढ़ते प्रकोब के दोराने एक भी तीन छुटी ना लेते हुए कोरोना संक्रमन के प्रकोब से जीवन के हर स्तर पर दुन्या को जानमाल का काफी नुकसान उठाना पड़ा है ऐसे में डुटी पे तैनाद दुन्या भर के डॉक्टर्स, नर्स, मेडिकल स्टाफ, पलिस सहित विभिन विभागों के सरकारी अधिकारी और करमचारियों ने जनता की सुरक्षा के लिए और अपने फर्स को हर हाल में निभाने के लिए जोखिम भी उठाया इस तरज दिग्रस्त हैसल की बात करे तो यहां स्थानिय ग्रामिन रुगनाले में कारेरत और इसापर कोविट केर के इंचाज डॉक्टर अभै गोविनवार भी प्रशिनसा के पात रहे वो इसलिए क्योंकि कोरोना संक्रमन का शुरुआती दौर बेहत कठिन और तकलीफ देह साबित हुआ ऐसे में शुरू से लेकर हाल की दिनों तक का डॉक्टर अभै ने बगैर कोई छुट्टी लिए अपनी निष्टा और काम की प्रती इमानदारी को बखुबी से निभाया इन बीस ये ने इस बाबत उनसे बातचीत की है मैंने से कभी नहीं बोला नहीं इसमें पोच जंग ट्यूटी कारने के लिए घपरा रहते हैं लेकिन जब से मेरे पूद 10 अप्रिल से मेरे पास में जैसा लेटर आया है कि आपको कोई करना के संबालना है बैरहाल कोरोना संक्रवन की प्राधरुबाओ के मद्य नजर बात की जाए तो फिलहाल कोरोना संक्रवन का खत्रा काफी हद तक टल चुका है फिर भी कोरोना को हलके में न लेते हुए मास्क सानेटाइजर का इस्तमाल जारी रखना ज़रूरी है ऐसा सुझाओ भी इस दौरान डॉक्टर अभै नी दिया साथ ही फिलहाल दिग्रश शहर और कोरोना संक्रमन किस्तिती पर भी उन्होंने जानकारी दी है अभी फिलार में जो प्रड़ो लखना है तो नौसो साथ इसका है तुसमें अभी तो किते लोग पाज़ूटे आए उसमें रैपीड और अर्टेपी सेया और रैपीड दोनों का है अभी तो जो पघ्रश लोग पॉजटे आ है जो अब सब्सक्राइब का उन्हों पिताए उसमें तीन लोग पाज़ूटे है उसमें महागा व ताहलमन का एक पूरूश है और लक्समी निगर का पूरूश है और एक पूरूश के है अग पूरूश है अब्टेश में एक बहराल आजकल देश भर में कोरोना वोर्यस की योगदान की चलती ही कोरोना प्राधुर्भाव का असर काफी कम नजर आ रहा है। दिग्रस थैसल के कोरोना वोर्योस की सूची में डॉक्टर अभय का योगदान भी काबिले तारीफ है। दिग्रस से इनवी से न्यूस के लिए जुबेर खान की रिपोर्ट।